नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Prabhu Darshan Kare में। तो चलिए दोस्तों आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक आप अवश्य करें। किसी भी शुभ कार्य को शुरू करने से पहले भगवान श्री गणेश की पूजा जरूर करते हैं। भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता कहा जाता है और उनकी पूजा और आराधना करने से सभी तरह की परेशानियां दूर हो जाती है। विनायक चतुर्थी के दिन भगवान श्री गणेश की पूजा की जाए तो सभी तरह की समस्याओं का समाधान हो जाता है। पूजा का समय। विनायक चतुर्थी के समय मध्याह्न काल में पूजा करना शुभ होता है। इस दिन सुबह उठकर स्नान के बाद गणेश जी के सामने हाथ जोड़ें और व्रत का संकल्प लें। सरल पूजा विधि। एक पाटे पर लाल कपड़ा बिछाकर गणेश जी की छोटी प्रतिमा को स्थापित करें। इसके बाद कलश स्थापित कर उनकी पूजा करें। कथा पढ़ें, मोदक का भोग लगाकर आरती करें। व्रतधारी लाल रंग के वस्त्र धारण करें। पूजा करते वक्त अपना मुंह पूर्व तथा उत्तर दिशा की ओर करें। पांच दुर्वा गणेश जी को अर्पित करें। गणेश जी को लाल सिंदूर से तिलक करें। तिल से बनी चीजों के लिए गणेश जी को भोग लगाएं। गणेश जी को लाल वस्त्र भेंट करें। पांच बेसन के लड्डुओं का भोग लगाएं। पांच सुपारी अर्पित करें। व्रत करने वाले लोग सायंकाल में संकष्टी गणेश चतुर्थी की कथा पढ़ें, दूसरों को भी सुनाएं। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।